हेलो फ्रेंड्स, तो अगर आपका free fire का अकाउंट किसी बंदे ने हैक कर लिया है तो आज की ये वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा आपको अपना free fire का अकाउंट वापस कैसे रिकवर करना है। अब देखो, पहले हम बात कर लेते हैं आखिर आपका free fire account कैसे हैक होता है, इसके क्या रीज़न है। तो रीज़न तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन मैं कुछ हाईलाइट रीज़न को आपको बताना चाहूँगा। अगर हो सकता है आपका फेसबुक अकाउंट आप किसी ऐसे वेबसाइट पर लॉगिन किए हैं, कोई लिंक आपको दिया होगा, उस लिंक पे आप क्लिक किए होंगे और आपको यूज़र आईडी पासवर्ड डालना पड़ा होगा, इसके बाद आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गया होगा या फिर आपका जीमेल अकाउंट हैक हो गया होगा। तो इस तरह से फेसबुक हैक होते हैं। या फिर आप किसी को पासवर्ड शेयर करते हो और बंदे ने आपको धोखा दे दिया, मतलब आप अपने दोस्त को अपना पासवर्ड दे देते हो अपना आईडी देखने के लिए और वो आपको लौटाता ही नहीं है आपका आईडी, और वो पासवर्ड वगैरह सब कुछ चेंज कर देता है। तो इस तरह से भी आपका आईडी हैक हो सकता है। एक और ऑप्शन है कि आईडी सब एक्सचेंज करते हैं, मतलब लोग बोलते हैं कि मेरा आईडी तुम देखो और तुम्हारा आईडी मुझे दो, तो ये सब में भी वो एक्सचेंज करने के कारण उसका आईडी हैक हो जाता है, मतलब बंदा धोखा दे देता है उसको। और अगर आप इसके अलावा किसी भी तरह का हैकिंग की बात की जाए तो कोई पॉसिबल तो हो ही नहीं सकता। अगर कुछ हो भी तो मुझे तो नहीं मालूम, लेकिन यहाँ तक कि इतना तो पता है, बिना अगर आप कहीं भी पासवर्ड शेयर करें आपको अकाउंट कभी भी हैक नहीं होगा। आपका अकाउंट तभी हैक होता है जब आप किसी को पासवर्ड शेयर करते हो। तो चलो अब हम आपको बताते हैं आखिर इसे रिकवर कैसे किया जाए। अब तो हमारा free fire account hack हो गया, अब हमें वापस लाना है। तो इसका भी सॉल्यूशंस है मेरे पास, तभी तो ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इसके लिए तो गाइज मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, दो ट्रिक हैं। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, एक ऑप्शन है ईमेल एड्रेस का। अगर आपका free fire account email address से लॉगिन था और उससे कनेक्ट था तो आप काफ़ी आसानी से दो दिन के अंदर अपना अकाउंट को वापस ला सकते हैं। और दूसरा है, अगर आपका अकाउंट फेसबुक अकाउंट से लिंक था, मतलब आपका free fire ID Facebook account से कनेक्ट था और आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गया है, तब आपको लाने में लगभग 10 से 15 दिन लग जाएंगे, क्योंकि फेसबुक अकाउंट वाले आपको तुरंत रिप्लाई नहीं करते हैं, लेकिन गूगल अकाउंट वाले यानी कि जीमेल अकाउंट वाले आपको तुरंत रिप्लाई करते हैं, जिसके वजह से आपका अकाउंट तुरंत के तुरंत वापस आ सकता है। तो चलो आज की ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आखिर free fire account को कैसे रिकवर करते हैं। और मैं आपको पहला ऑप्शन बताने वाला हूँ, अगर आपका free fire account email ID से लॉगिन है, ईमेल आईडी से कनेक्ट है और आपका अकाउंट हैक हो गया है, आपका ईमेल आईडी हैक हो गया है, तो आपको वापस free fire का अकाउंट में कैसे लॉगिन करना है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग सी है और वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल भी है, तो वीडियो को लाइक करना और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए गाइज आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।
अगर आपको कुछ भी हमसे हेल्प चाहिए तो हमारा वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ पे जा कर के आप हमें मैसेज करना, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई करूँगा और आपकी आईडी रिकवर करने में हेल्प भी करूँगा। तो चलो आज की ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइज आपको जो ईमेल अकाउंट हैक हुआ है वो ईमेल अकाउंट को आपको याद रखना है कि कौन सा ईमेल अकाउंट आपका हैक हुआ है। उसके बाद आपको प्ले स्टोर में जाना है गाइज। देखो प्ले स्टोर में, अब आप सोच रहे होंगे प्ले स्टोर में ऐसा क्या है, तो प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है है गाइज ट्विटर। चलो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, आपको ट्विटर डाउनलोड कर लेना है। मैं अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल भी कर लिया हूँ। अभी ये अपडेट मांग रहा है, मैं अपडेट नहीं करूँगा अभी। तो आप जब ट्विटर को डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आप ओपन करोगे तो इस पर आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा, इस पर आपको अकाउंट बनाने के लिए बोला जाएगा। तो आप इस पर अकाउंट वगैरह बना लेना। अकाउंट बनाने के लिए कुछ नहीं, बस फ़ोन नंबर या ईमेल एड्रेस डाल करके कनेक्ट करना पड़ता है, बस आपका अकाउंट इस पर बन जाएगा। जब आप ट्विटर अकाउंट पे अपना अकाउंट बना करके लॉगिन हो जाइएगा तो आपके कुछ इस तरह से दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले दो चीज़ें करना है। यहाँ पे सर्च बटन के ऊपर क्लिक करना है और सबसे पहले यहाँ पे एक चीज़ है कि आपको सर्च करना है at the rate T R I C K A R A M I T. देखो सबसे पहले आपको TrickerAmit और यहाँ पे फॉलो का बटन रहेगा, आप दबा करके फॉलो कर लेना। अभी ये देख लो, अभी अनफॉलो है, इस तरह से आपको दिखाएगा। तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको फॉलो कर लेना है। जब आप फॉलो कर लोगे तो आपको होगा क्या, मुझसे जो भी हेल्प मिलेगा आपको मैं हेल्प करूंगा। अब इतना करने के बाद एक चीज़ और आपको सर्च करना है, वो क्या सर्च करना है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिर से आना है और यहाँ पे सर्च करना है at the rate team YouTube. तो यहाँ पे at the rate team YouTube ये यहाँ पे आपको सर्च करना है। आपको सर्च करके इसे भी फॉलो कर लेना है। देख सकते हो मैंने इसे भी फॉलो कर रखा है, तो आपको इसे भी फॉलो कर लेना है। अब देखो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक प्लस का बटन दिखेगा, तो ये प्लस वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है और ट्वीट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे at the rate team YouTube और प्लस यहाँ पे आपको लिखना है at the rate T R I C K E R sorry और यहाँ पे लिखना है at the rate tricker Amit. So इस तरह से आपको यहाँ पे लिख लेना है। अब गाइस यहाँ पे आपको लिखना है my Google account has been compromise, please help me. So आपको ये वर्ड जो है वो यहाँ पे लिख देना है और लिख देने के बाद आपको यहाँ पे ये जो ट्वीट का बटन दिख रहा है, ये ट्वीट वाला बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जब आप ट्वीट वाले बटन के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे इस तरह से जो ट्वीट वाज सक्सेसफुली मतलब सबमिट हो जाएगा। बस आपको करना कुछ नहीं है, अब बैक आना है आपको, अपना प्रोफाइल सेक्शंस में आपको जाना है। अब प्रोफाइल सेक्शंस में आओगे तो यहाँ पे आपने जो भी ट्वीट किया है वो ट्वीट यहाँ पे आपको दिखाएगा।
अब आपको 10 से 15 मिनट का वेट करना है। 10 से 15 मिनट बाद आपको रिप्लाई आएगा। अब जब भी रिप्लाई आएगा तो आपको पता कैसे चलेगा, एक तो पता चलेगा ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगा, दूसरा पता चलेगा यहाँ पे ये जो मैसेज आप देख रहे हो यहाँ पे 21 नोटिफिकेशन मेरे, मेरे यहाँ पे 21 आ चुका है। आपका अगर 1 आए तो बात अलग है। तो यहाँ पे ये नोटिफिकेशन वाले बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो भी टीम यूट्यूब आपसे रिप्लाई करेगा वो सब कुछ यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे मैं हमसे बहुत सारे टाइम्स जो है वो टीम यूट्यूब रिप्लाई किया है, वो मैं आपको भी दिखा देता हूँ ताकि आप सबको थोड़ी आइडिया मिल जाए। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत सारे मैंने रिप्लाई किया तो मुझे भी रिप्लाई उधर से आया है। टीम यूट्यूब इस तरह से आपको कुछ रिप्लाई वगैरह करेगा तो आपको वो बोलेगा डीएम करने के लिए। डीएम क्या होता है, आपको डायरेक्ट मैसेज करने के लिए बोला जाएगा और वो आपसे बोलेंगे डायरेक्ट मैसेज करने के लिए, तो आपको ये डीएम में भेज दिया जाएगा और यहाँ पे आप उनसे बात कर सकते हो। यहाँ पे वो आपसे कुछ डिटेल्स वगैरह मांगेंगे आपके गूगल अकाउंट के, जैसे कि आपने गूगल अकाउंट को कब बनाया है, या फिर आपका गूगल अकाउंट का रिसेंट पासवर्ड क्या था, आपने गूगल अकाउंट को किस फ़ोन में लॉगिन किया था और कैसे हैक हुआ, ये सब कुछ आपसे पूछा जाएगा। अगर आप सभी का जवाब 100% रियल देते हो तो आपका गूगल अकाउंट जो है वो 100% रिकवर हो जाएगा। और इसका मैक्सिमम टाइम होता है सेवन डेज। सेवन डेज के अंदर कभी भी आपका अकाउंट रिकवर हो सकता है। मेरा अकाउंट जब हैक हुआ था तो लगभग 3 से 4 दिन लग गया था गूगल अकाउंट को रिकवर करने में, तो मेरा तो गूगल अकाउंट रिकवर हो गया। तो इस तरह से जो है वो आप अपना गूगल अकाउंट को रिकवर करवा सकते हैं। और जब आपका गूगल अकाउंट रिकवर हो जाएगा तो आपका free fire account तो उसी से कनेक्ट है, तो free fire account भी ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में लॉगिन हो जाएगा जब आप गूगल अकाउंट को लॉगिन कर लोगे तो। तो इस तरह से जो है वो आप अपने free fire account को काफ़ी आसानी से अगर हैक हो गया है तो रिकवर कर सकते हो। बहुत सारे लोग का ये ट्रिक पता नहीं है, तो मैंने आप सबके साथ यह ट्रिक शेयर किया। तो गाइज वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए यार चैनल को भी सब्सक्राइब करना। चलो गाइज मिलते हैं अगला वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।